कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमोनमा नमस्कार मित्रो मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास चैनल का नाम है संस्कृत साहितेवं संस्कृति और आज मैं आपके सम्मुख प्रस्तुत कर रहा हूँ रगुवंस महाकाव्यों महाकविकालिदास का तो महाकविकालिदास जिस प्रकार से मंगलाचरण करते हैं हम उस मंगलाचरण को देखते हैं वागर्था विवसंप्रत्तो वागर्थ प्रतिपत्ते जगतः पितरो वंदे पार्वती परमेश्वरो वाणी और अर्थ की तरह जो एक दूसरे के साथ संप्रुप्ते हैं मिले हुए हैं वाग अर्थ प्रतिपत्ते वाणी और अर्थ के समान ही जो एक दूसरे के पूरख हैं ऐसे जगत के माता पिता पार्वती और परमेश्वर शिव को मैं वंदना करता हूँ मैं उनको प्रणाम करता हूँ इस प्रकार से शैव मतानुयाई महा कवी कालिदास अपना मंगलाचन प्रस्तुत करते हैं श्लूक बड़ा ही प्रचलित है उत्तम उपमा अलंकार जिसके लिए कालिदास जाने जाते हैं वो यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है यहाँ पे मेरी कुछ याद दास्तें जुड़ी हुई है देखिए मैं जब इंटर्व्यू के लिए साक्षा अथकार के लिए गया तो मुझसे यह पूछा गया कि कोई एक श्लूक सुनाओ इंटर्व्यू देना यह कला होती है कभी इस संदर्व की चर्चा जरूर करूंगा विद्यार्थियों के लिए बड़ा उप्योगी रहेगा इसलिए तो मुझसे कहा तो मैंने यही यह नहीं सोचा कि रग्वंस का पहला श्लोक में सुनाओंगा छोटा सा श्लोक है अनुष्टुप छंद है तो क्या असर होगी विद्वानों पे ना ना आपको जो उत्तम आता हो वही आपको सुनाना चाहिए मैंने यह श्लोक सुना दिया तो बोले इसमें जिस प्रकार के शिव पारवती का वर्णन है आपने उनके दर्शन किये है प्रश्न अप्रत्यासित था यह प्रश्न मैंने सोचा नहीं था लेकिन अब इंटर्व्यू लेने जो लोग बैठें उन्हों महान भावों से कोई क्या कह सकता है उस समय तो वही सर्वोपर ही होते हैं तो उन्होंने प्रश्न कर दिया आपने ऐसे शिव पारवती के दर्शन किये हैं लेकिन हाजर जवाबी में उपरवाले ने बड़ा ही जिसको प्रत्युत पन्नमती बुद्धी कहते हैं वो मुझे दी हुई है तो मैंने कहा कि जहां तक शिव और पारवती के दर्शन का प्रश्न है तो मेरी ख्याल से वो तो किसी ने किये हो यसा मुझे मालूम नहीं है लेकिन चित्र में मैंने जरूर अर्धनारी नटेश्वर को देखा है जिसमें आधा शरीर शेव का है आधा शरीर पारवती का है मेरे इस जवाब से विद्वान लोग प्रसंद हुए और उन्होंने उसी इंटर्व्यू में मुझे पसंद कर लिया और फिर जो आज मैं संस्कृत का प्रोफेसर हूँ वो उसमें कहीं न कहीं इस शलोक का बड़ा योगदान है तो ये मात्र कालिदास का मंगलाचरन नहीं है ये मेरे जीवन का भी मंगलाचरन है ऐसा मैं आपसे कह सकता हूँ ये तो थी एक मेरी अपनी याद लेकिन चुके अब तो आप सब मेरे अपने हैं इसलिए आपके साथ कभी-कभी इस तरीके की बातें करने में अच्छा लगता है आनन्दाता है कालिजास ने इस प्रकार से मंगलाचरन करने के बात अपनी विशेवस्तू पे आते हैं लेकिन विशेवस्तू पे आने से पहले वो बड़े ही सुन्दर ढंसे निदर्शना अलंकार का जो उत्तम उदाहर माना जाता है ऐसे इस लोग का प्रयोग करके और अपनी बात सुरू करते हैं कि कहां सूरिशे उत्पन हुआ ये महान वंस कहां अल्प विशे को ग्रहण कर सकने वाली मेरी बुद्धी फिर भी मैं इस सूरिवंस का वरणन करने का जो प्रयास कर रहा हूं मेरा ये प्रयास इस प्रकार का है जैसे कोई छोटी सी नाव लेकर के और समुद्र पार करना चाहता हो भई ऐसी असंभो उक्मा यहां प्रस्तुत की कि निदर्शना अलंकार का उत्तम उदाहर्ण बन गया अभी बात कतम नहीं हुई इसलिए कालिदास आगे कहते हैं वैसे तो मैं मंद गुद्धी हूं बहुत होश्यार नहीं हूं दंत कताओं पे मत जाईएगा ये तो विद्वान लोग अपने बारे में इस प्रकार से कहते रहते हैं और कालिदास ने भी ऐसा कहा लेकिन इस बात को बहुत विश्वास करने की जरूरत नहीं है ये तो हमें उनकी प्रतिवा से ही मालूम पढ़ जाएगा रगवन से जैसे पढ़ेंगे आप तो बहुत कुछ पढ़ चुके तो आपको तो मालूम ही है लेकिन वो कहते हैं कि मैं मंद बुद्धी यानि आज जिसको मंद बुद्धी कहते हैं वो मेरा अर्थ नहीं है कभी अपने लिए कह रहा है कि मैं मंद बुद्धी और फिर भी मैं चाहता क्या हूं कभी ये शहपरार्थी कभी के यसको मैं चाहा रहा हूं मेरी इस्थिती गमिश्याम उपहाश्यदाम मुझे मालूम है मैं हाश्य का पात्र जरूर से बनने वाला हूँ कैसे उपमा कालिदास से जिसके लिए कालिदास जाने जाते हैं जैसे शिव और पारवदी के उपमा मंगला चरण में दी थी फिर एक सुन्दर उपमा देते हैं कोई फल उंचा लगा हो और कोई वामन छोटे कद का व्यक्ती और बार बार कूद करके उस फल को तोड़ने की कोसिस कर रहा हो भाया उसको मालूम ही नहीं है कि ये मेरी रेंज से बाहर की चीज़ है मेरी पहुँच से बाहर की चीज़ है मैं ऐसा ना करूँ लेकिन जो लोग खड़े होंगे वो अवस ही इस चीज़ पे उसको देख करके हसते हैं उसी प्रकार से मैं हास्षास्पद बनने वाला हूँ ऐसा कालिदास कहते हैं फिर कहते हैं अथवा क्रतवाग द्वारे वंसेस्मिन पूर्व सूरिभी मनो वज्र समूत किने सूत्रस्यवास्ति मेगति ने ने वैसे एक बात है कि मुझे इसमें बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पूर्व सूरिभी जो प्राचीन मुझसे पहले के विद्वान हो गए है उन्होंने क्रतवाग द्वारे वंसेस्मिन इस वंस का वर्णन करके और बड़ा ही सुन्दर वर्णन करके इस वंस वर्णन का जो मार्ग है वो खोल लिया है ऐसे में फिरे कुपमा जैसे वज्र समूत्कीने सूत्रे सेवास्ति मेगती मणी में पहले से ही किसी वज्र जैसे साधन से छेद कर दिया गया हो और उस मणी में उस मूती में दोरी डालनी हो तो भाईया वो तो कोई भी डाल सकता है तो ये कार्य में करने में सफल हो जाऊंगा ऐसा मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि मुझसे पूरवर्ति आचारेों ने, विद्वानों ने, कवियों ने बहुत सारी इसके बारे में चर्चा की है इसलिए अब आगे मैं उसी चर्चा में जैसे कि मोती में खाली दोरा डालने वाला काम हो इस प्रकार से मैं अबस्य स्काम को कर पड़ाँगा वह में कैसा? मन्दा कभी ऐसा प्रार थी? वगेरे जो अपनी बात की ऐसा में आजन्म सुद्धानाम जन्म से ही जो सुद्ध है आफलो दे कर्मनाम फल सिद्धी तक जो कभी भी कर्म से विरत नहीं होते हैं कर्म में सनलग न रहते हैं देखिए उत्तम व्यक्तियों के गुण धर्मों में ये सबसे बड़ी चीज है आप कारे शुरू करने के बाद अगर बीच में कारे को छोड़ देते हैं तो आप बड़े सामान एक अक्षा के व्यक्ति हैं लेकिन कितनी भी मुश्किले आएं भले ही समुद्र मंथन में से विष निकले लेकिन अगर समुद्र मंथन बंद नहीं किया जाता है तो ही अम्रत की प्राप्ति होती है तो आप खलो दे कर्मणाम जब तक फल की प्राप्ति नहीं हो तब तक जो कभी भी अपने कारियों को बंद नहीं करते हैं यानि मैं भी नहीं करूंगा ऐसा कालिदास कह रहे हैं और आप से मैं भी कह रहा हूँ कि संस्रुत साहितिवम संस्रुती के इस चैनल पर जब तक आपके पास तक उत्तम उत्तम बहुत कुछ नहीं पहुचा दो तब तक मैं विराम नहीं लेने वाला हूँ इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ये चैनल परिक्षा लक्षी तर्यारियों के लिए बिलकुल नहीं है हां ये बात अलागे कि अगर आप इसको सुनेंगे तो परिक्षा लक्षी तर्यारियों अपने आप हो जाएंगे ये चैनल पर अगर आप हैं तो ये निश्चित है कि संस्कृत साहते उन संस्कृती के सारे विश्यों से विस्तृत रूप से आप अवगत ह wisely आपने ग्रंथ को नहीं पढ़ा है तो भी ग्रंथ को पढ़ने से जो विद्वत्ता आपको मिलने वाली है वो विद्वत्ता आपको मिले ये मेरा प्रयास रहेगा तो जब तक फल की शिद्धी ना हो, फल पूर्ण ना हो, तब तक जो कादिक करने में रत रहते थे आ समुद्र च्छिती शानाम, समुद्र पर्यंत प्रत्वी पर जिनका राज्य था आनाक रत वर्थ मनाम और जिनकी रत स्वर्ग तक गति किया करते थे स्वर्ग तक जिनके रथ जाय करते थे ऐसे यथा विदिधान पूर्वक आहुती देने बारे यदि यग्य आगादी में जो रथ रहते हैं देखे यग्यकान अर्थ मैं कई बार कह चुका हूँ खाली स्वाह स्वाह आहुतीयां वही यक्य नहीं है आप अगर पढ़ रहे हैं आप तपश्या कर रहे हैं तो वह भी यक्यका है मैं जो ये कारी कर रहा हूँ ये भी यक्यका है और अगर आप इसको सुन रहे हैं लगातार बिना उसके आप इसको सुन रहे हैं सारी चीज़ें आप सुन तो ये भी यक्यका है स्वाध्या यग्य है भई तो यथा अविद हुतागनी नाम यथा कामार चितार थी नाम अगर कोई याचक आजाए तो उसको जितना चाहिए उतना देने वाले यह नहीं कि मेरे पास तो इतना ही यह इतना ही दूँगा भई अरे भई सामने वाली की जरुवत के हिसाब से अगर आप देंगे ना तो वो उत्तम है हम कही बार बड़ा ही विचित्र विवहार करते हैं एक गटना करम मैं आपको बताऊं कि एक प्यून के यहाँ एक सादी हुज की पुत्री की तो उस सादी में जब पूरे श्टाफ को यह कहा गया कि आपको इस सादी में कुछ कॉंट्रीब्यूटर ना चाहिए कॉंट्रीब्यूटर यानि उसको विवहार के तौर पे कुछ देना चाहिए तो कुछ इस प्रकार की बाते हैं कि 100 रुपए के सादी तो बहुत है अब आज के जमाने में 100 रुपए की वेल्यू कितनी भीया क्योंकि उसके यहां से आमंत्रन नहीं था उसके यहां खाने नहीं जा रहा था इसलिए 100 रुपए देने वाली बात हुई इसी प्रकार से किसी एक अन्य व्यक्ति के यहां जो कि जिसने खाने का अमंत्रन दिया था उसको जब व्यवहार करने का नंबर आया तो उसको 500 रुपए का व्यवहार किया जा रहा है तो मुझे यह समझ में नहीं आया वास्तो में जिसको 55 रुपए का व्योहार की जरूरत है क्या वो समुरुद है सुखी है उसके पास सब कुछ है आपके 55 रुपए देने ना देने से उसको तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला लेकिन अगर इस व्यक्ति को जो सेवक है जिसको वास्तो में इस पैसे की जरूरत है उसको अगर आप इस तरीके से दें लेकिन नहीं समाज यह सोचता है मुझे कितना वापस मिलेगा उतना नहीं ये सुर्यवंसी राजा जो है वो जो मांगने आता है उसकी जो अपेक्षा हैं वो अपेक्षा हैं पूर्ण कर हो इस प्रकार से उनको दान दिया करते थे यह था अपराध दंडा नाम जो जैसा अपराधी हो उसको उसी प्रकार से दंड दिया जाता था यथा कालब प्रवोधिनाम और उचित समय पे जागने वाले यहां सुवेश होके उठने से जागने का मतलब नहीं है बैई कोई भी कार्यापको करना हो उस कार्य के लिए आपके पास जो प्रकृती है या जो डेस्टिनी है जिसको आप विधी का विधान कहते हैं जिसको आप भाग कहते हैं वो एक अवसर आपको उत्तम अवसर जरूर देता है कोई भी कार्यापकरार हम करें उसको सफर बनाने के लिए विधाता आपको एक अवसर जरूर देता है लिकिन अगर वो अवसर हम चूक जाते हैं चाहे वो सोने में गुमाते हैं चाहे बेहोसी में गुमाते हैं, या अपने किसी अन्यकारे में लगे रहे हैं, और हम उस चीज को भूल जाएं, तो समझ लीजिए कि वो समय चला जाता है, और फिर हम कहते हैं, अरे यार, मौका तो बड़ा अच्छा था लेकिन मैं चूक गया, ये सूर्यवन्शी राजा कभ त्याग के लिए ही जो अर्थ संग्रे किया करते थे, देखे चानक के नीती में भी कहा गया है, कि धन जो है, वो त्याग करने से ही वृद्धी होती है, विदुर नीती में भी ये कहा गया है, और नीती शत्रक्म भरत रहली ने भी ये कहा है, दानम भोगो नाशा, देखे तिन चीजे दान, भोग और नाथ उसमें सबसे पहले क्या लिया दान लिया त्यागाय सम्ष्मप्रुता Istana सत्याय मितभाशिणâm कम दैबना करते थे लकिन इसलिए नहीं कि उनको बोलना नहीं आता था क्योंकि सत्य ही दैबना करते थे विजय किया करते थे, दिख विजय करते थे, लेकिन इसलिए नहीं, कि उनको अपना राज बढ़ाना है, वो इसलिए दिख विजय किया करते थे, क्योंकि उनको यस की अभिलासा रहती थी, कि वो यसस्विहों लोग उनको चाने, प्रजा यही ग्रह मेधिनाम, और जो ग्रहस ग्रवास्थ्द्ध्र्म इसल् Vegan करते से थे क्योंकि संता मुद्द्ध५्ण 7 ग्रवास्थर्म विवाह इस各ya नहीं करते से कि बड़ा आनंद करना है क्योंकि संता मैं वैवाहिक काल की बाद ही होती है शैशवे भ्यस्त विद्यानाम योवने विशये शिनाम वार्धक्के मुनि मृत्ती नाम योगे नांते तनुंते जाम देखे या के सारे श्लोक आपके सामने इसलिए प्रस्तुत कर रहा हूं क्योंकि सूरिवनसी राजाओं का बढ़ना है सूरिवनसी सभी राजाओं के विशयस्ता इसमें आजाएंगे चाहे वो मनु हो चाहे दिलीफ हो चाहे रभू हो चाहे आज हो अब ये सारी चीजें तो सब में ये क्वालिटी क्या है ये तो पर्मानेंट है जो सभी राजाओं में पाई जाएगी बाकि उनकी अपनी जो विशेस्ता हैं वो उनके चरित्र के साथ उस टाइम पर देखेंगे बाल्यकाल्य में जो विद्याओं का अभ्यास किया करते हैं जैसे भ्यस्त विद्यानाव वालकाल में यह नहीं कि जब बुड़े होगे तब समझ में आया कि और यार अगर पढ़ लिया होता तो अच्छा था और फिर एडिमिशन ले रहे हैं फिर पढ़ना शुलू करें ना यहां तो वाल्यावस्ता में ही विद्याओं का ज्यान प्राप्ति कर लिया करते थे और यववने यववस्ता में जो विश्यों का उपभोग करते थे देखे हमारे धर्म अर्थ काम मोक्ष ये चार पुर्शार्थ हैं जो चारों पुर्शार्थों में से पहले तीन पुर्शार्थों में सफल होता है ना वही मोक्ष रूपी चतुर्थ पुर्शार्थ प्रा में जाकरके और निवास किया करते थे और अंत में योग द्वारा जो अपने शरीर को त्याग किया करते थे ऐसे महाण सूर्वंसी राजा राजाओं के कुल का मैं वरणन याद करते हैं कि मेरा तनु जो वाग वैभव है मेरा जो वाणी या मेरी जो विद्वत्ता है वो तनु यानि छोटी है मेरे पास बहुत बुद्धी नहीं है मैं बहुत बड़ा कभी नहीं हूँ मंदा कभी ऐसा प्रार्थी जो आगे कहा था उसी बात को फिर से याद दिला रहे हैं कि मेरा वाग वैभव कम होने के बाद भी इस प्रकार के रखुबन्शियों का जिनका वर्णन पिछले कोछ श्लोकों में किया गया उनकी वंस का वर्णन में करने जा रहा हूँ तद बुणई ही कर्ण महागत्य चाप लाए प्रचोदिता अरे भईया नहीं है बुद्धी तो क्यों करने जा रहे हो तो कालिदास उसका कारण बता रहे हैं क्योंकि उनके गुणों ने मेरे कानों के अंदर प्रवेस करने के बाद मुझे ये काम करने के लिए मजबूर कर दिया इतने उत्तम गुण है उनके इतने उत्तम गुण साली हैं ये सारे शुरिवन्सी राजा कि अगर मैं उनका वर्ना ना करू तो इस दुनिया में मेरे लिए करने जैसा और कोई काम है ही नहीं मुझे ये लगता है कि ये कारे तो मुझे करना ही पड़ेगा और इसलिए चाप लाए प्रचोदिता ये चंचलता करने के लिए उनके गुणों ने मुझे प्रूर्द किया है इसलिए ये कारे में कर रहा हूँ आगे कहते हैं तो विद्वान लोग महा कावी कालिदास कहते हैं विद्वान लोग इसको अवस्य स्रोतमर रहनती है देखे मैंने कहा स्रवे कावे है अवस्य ही इसको सुनेंगे सद असद व्यक्ति है तो वाहब क्योंकि वही क्या उत्तम है और क्या अनुत्तम है इसकी व्याख्या वही कर सकते है क्योंकि अगर सोने की विसुद्धी को जाचना हो सोना सुद्ध है या सुद्ध है उसको जाचना हो तो उसको अगनी में डालना ही पड़ता है चाहे वो अगनी में डालने के बाद काला ही क्यों न हो जाए फिर उसको साफ कर दिया जाएगा लेकिन उसकी सुधता को अगर जाचना है तो एक बार तो अगनी में डाला ही जाएगा हाँ, अगनी में पढ़ने के बाद जो उसका रंग वास्तों में मालूम पढ़ता है उसी सी ये चीज मालूम पढ़ती है कि सोना कितना शुद्ध है तो जो विद्धवान लोग हैं, जो मेरे परिक्षक हैं, वो सुनार की तरह काम करेंगे और उनकी कामों में पहुँचने के बाद ही मेरा ये गरंद कैसा है अब तो हम आप जानते हैं कि सर्वस्रेश्ट महाकावे के रूप में जिसको स्थान प्राप्त है कालिदास बड़े ही विद्धवान है, फिर भी उन्होंने इस तरीके से अपनी वाद प्रस्तुत की है यहां से श्लोक नंबर 11 आता है और यहां से रगुवन से जो है, सूरिवन से जिसको कहें उसका वड़न सुरू करते हैं कहते हैं अगर आपको पूरा वड़न जानना है तो आप देख सकते हैं मेरी प्लेइलिस्ट महाभारत में भी महरशिकस्यप की संतानों का वड़न है किस प्रकार से सूरिवन से का प्रारंब हुआ है विस्तार से आप वहां देख सकते हैं आप वालमी की रामयन में भी जा करके भगवान राम की विवाह के समय पे महरशिवसिष्ट ने उनका साखोचार किया है उनका साखोचार का मत्त्त उनके पूरवजों गवरणं किया है उसमें भी आप ये प्रारंबिक देखे महर्शिवालमी की इन शाखोचार में जिन जिस वन्शावली को रखा है यहां वो वन्शावली उस तरीके से नहीं पाई जाती है उसमें परिवर्तन है लेकिन फिर भी यो पूर्वाज है प्रारंबिक जो काल है वो एक समान है कि कश्यप के यहां आदित्य का जन्मुवा विवस्वान का जन्मुवा सूरी जिन को हम कहते हैं और उनसे वैवस्वत दो पुत्रुवे मनु और यम्राज यम्राज को भी वैवस्वत कहा जाता है और मनु को भी वैवस्वत कहा जाता है तो उनसे मनु का जन्मुवा जो मनीशियों में माननिय थे इन मनु की संतान होने के कारण ही हम सब मानव के रूप में जाने जाते हैं मानवी सुर्ष्टी जो कही जाती है चुकि हम मनु की संतान है इसलिए हमें मानव कहा जाता है तो मनीशियों में जो माननिय ऐसे मनु का जन्म विवस्वान के यहां हुआ आसीन महिक्षिताम आध्या प्रणवा चंद सामिवे वो सभी राजाओं में सबसे प्राचीन और प्रतम राजा थे जैसे सभी प्रकार के चंदों में प्रणव ओंकार जो है वो प्रतम है दीखें यहां पे उपमा कालिदासर से विख्याद है यहां पे भी फिर से एक सुन्दर उपमा का प्रयोग करते हैं उनी के वंस में पुरा बढ़न नहीं किया है कि उसके बाद कौन होए कौन होए पर यह कहते कि उनी मनु के वंस में शुद्धिमती सुद्धिमत्तरह दिलीपह प्रशूलतह अत्यंत शुद्ध बुद्धिवाले पवित्र जैसे समुद्र मैं से चंद्रमा जो चौदैरत ने प्रगट हुआ और में चंद्रमा भी था जैसे समुद्र मैं से चंद्रमा का जन्म हुआ ऐसे इस खुर में महराज दिलीप का जन्म हुआ है। प्रिश्च कंधा आज से 2000 वर से पहले महराज दिलीप के सारी दिख्च वर्ण करते हुए क्या क्याते हैं व्यूडो रसको व्रशसकंधा शालप्रांसुर महाभुजा आत्म कर्म अप्षमम देहं क्षात्रो धर्म इवास्रता व्यूडो रसको जिसकी छाती चोड़ी है व्रशसकंधा व्रुश शान कहते हैं गुजराती में आखला कहते हैं बैल की तरह जिसके कंधे मजबूत धुरी धारण कर सके ऐसे मजबूत कंधो वाला शाल प्रानसुर महाभुजा जैसे साल व्रुख्ष की डालिया होना है ऐसी सीधी और लंबी है भुजाएं जिनकी देखिए भुजाओं की बात जो है हमारे हैं ये बड़ा ही उत्तम एक गुण कहा गया है कि अजान वाभु जादा तर लोगों के हाथ उनकी कमर तक ही पहुंचते हैं अगर हाथ आप सीधे नीचे लटका रहे हैं और आपके हाथ आप सीधे खड़े हैं और आपकी कमर से नीचे आपकी जंगाओं तक पहुंचते हैं यानि आपके हाथ आपके शरीर के प्रमाण मे थोड़े ज़्यादा लंबे हैं तो आप परम तेजश्वी परम प्रतापी होंगे भगवान राम भी जान वाहू थे और वर्तमान काल में महत्मा गांधी भी इस तरीके से उनके हाथ लंबे थे आप चित्रों में भी देखेंगे तो भी आपको इस चीज़ का एसास होगा कि उनके हाथ आपको लंबे दिखाई जेते हैं यहाँ पे महराज दिलीप के ब्रणन में कालिदास कहते हैं कि शाल अप्रांश और महा बुजा शाल की तरह लंबी हैं जिनकी बुजाएं आत्म कर्मक्षमम देहम जो उत्म कार हैं उनको आत्म कर्म अपने लिए ने ने क्षत्री राजा तो अपने लिए ये कहा जीता है क्षात्रो धर्म ही वासरता साक्षात क्षत्री धर्म ही उपस्तितो इस प्रकार से अपने कर्मों में जिनका सक्षम सरी रहे कई बार क्या होता कि लोग दूसरों की सेवाई लेते रहते हैं, उठने बैठने में तो ठीक है, चलो मेरा ये काम करतो, मेरा वो काम करतो, ये उत्तम गुण नहीं है, राजा हो करके तो चारो तरफ आपके सेवक बने रहेंगे, ऐसे मैं अब हर बात में ये करो वो करो, नहीं ये महराज दिलीप जो है, अपने प्रतीक कारिकों करने में सक्षण, ऐसे साक्षात क्षत्री धर्म उपस्तित हो, इस प्रकार के ये महराज हुए, आगे वरणन करते हैं महराज दिलीप का, और कहते हैं, सर्वातिरिक्त शारेन, सर्वते जो भिभाविना, सिता सर्वोन न सर्वते जो सर्वातिरिक्त शारेन Lock, सापे लोगों में जो शक्ति हो, उससे कुछ अत्रिक्त, एक्स्टरा एनर्जी, एक्स्टरा पावर, एक्स्टरा सक्ती, अधिक शक्ती इनके पास थी, सर्वते जो भिभाविनाम, सभी प्रकार के तेलों को जो अपने सामने आप इस चीज को देखते रहेंगे, इसलिए ये सारे शलोप में ले रहा हूं, कि जो विशेस्ता है, सभी राजाओं में पाई जाते हैं, उनको तो एटलिष्टमया देखी सकते हैं, बाकी तो फिर आगे देखेंगे, तो सभी तेजों को जो अभिभूत करते, यानि जिनके स सामने और किसी की तेजस्विता दिखाई न दे, इस प्रकार दे, स्थिता सर्वोन नतेन और भी, संपून प्रत्वी को उन्नत बना करके स्थित ऐसे साक्षा, जैसे सुमेर्व परवत, पूरी प्रत्वी पे सबसे स्रेष्ट परवत के रूप में और स्थित रहता है, इसी सद्रश प्रग्या, प्रग्या सद्रशागमा, आगमे सद्रशारंभा, आरंभा सद्रशोदया, बहुत सुन्दर बात कह रहे हैं, कि जैसी उनकी आकृती थी, ऐसी ही सुन्दर उनकी बुद्धी थी, और जैसी सुन्दर बुद्धी थी, प्रग्या सद्रशागमा, वैसी ह उनकी विद्वत्ता थी और आगमे शद्रशारंबा जैसे वो विद्वान थे जैसे वो समस्तार थे उसी प्रकार से कार्यों को प्रारंब किया करते थे उसी प्रकार से वो कारे करते थे आरंब सद्रशो दया और जैसे सुंदर कार्यों का प्रारंब होता था वैसे ही सुंदर फलों की प्राप्ति हुआ करते थी, बहुत सुन्दर ये सर्कल बनाया है महा का विकालिदास ने, फिर से हम इस चीज को ज़रा संजें, व्यक्तियों के अंदर ये विशेशता, जैसी शकल हो, अगर वैसी बुद्धी भी अच्छी प्राप्त हो, तो विक्ति, फिर तो क्या है सोने पे सुहागा है, और जैसी बुद्धी हो, बैसा ही वो विद्वान भी हो, कई बार लोगों के पास बुद्धी तो होती है, लिकिन उसका उप्योग ही नहीं करते हैं, यहां बुद्धी का उप्योग करके विद्वान बनना बढ़ता है, और जैसे आप विद्वान है, उसी प्रकार से आपके पास निर्णय चमता होनी चाहिए और अगर आप योगी निर्णय लेंगे, योगी समय पे कारे प्रारम करेंगे, तो आपको योगी फल तो मिलेगा, वो यहां पे होता है भीमकांता हिंद्रप गुणई साब अगुवोप जीवी नाम अधुरुस्यस चाविगम्यस्य यादो रतने इवारनवा भै भीमकांता भैंकर प्राक्रमी है और उत्तम गुणों से उप्युक्त है उत्तम गुणों से युक्त है उत्तम गुणों से युक्त है उत्तम गुण और अपनी बात कहने में घबराते नहीं थे देखिए दोनों चीज़े ये उत्तम गुण है कोई मैनेजर हो आप किसी उची पोश्ट पे हैं यहां तो राजा की बात है राजा ना हो लेकिन फिर भी आप ऐसे ना हो जाएं इतने स्रेष्ट ना बन जाएं बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर ऐसे नहीं हो जाएए कि कोई आपसे बात ही ना कर पाए अपनी बात आपसे कह ही ना पाए और आप ऐसे भी मत बन जाएए कि सभी आपकी पीट पे हांत रख करके और आपको दोनों ही स्थिती में आप सफल नहीं हो सकते हैं महा कभी कालास मैनेजमेंट की सुन्दर बात यहां महा कभी अरे महारादिलिक के वरणन के बाहने से करते हैं कि वो ऐसे उत्तम थे कि जिसको अपनी बात कहने वो कह भी सकता था इतने कोमल थे और इतने कठिन भी थे कि हर एक व्यक्ति उनके सामने जाकर के धृष्टता करने की कोशिस नहीं करता था रेखा मात्र मपिक छुन्याद आमनो वर्तमनापरम नाव्यती हू प्रजास्तस्ये नियंतुर नेमिहेत वरुत्या बई महराज दिलीप ने जो नियम निरधारित कर दिये प्रजा उन्ही नियमों का पालन किया करती थी देखिए प्राने समय में ऐसे पक्के रोड नहीं हुआ करते थे कच्चे रास्ते होते थे और कच्चे रास्ते में जब वाहन चलते थे तो वाँ लीक बन जाती थे उसको हम कहते हैं लकीर के फकीर जो कहा जाता है तो बेल गाड़ी उस समय तो कुछ भें से पाड़े जोड़ के भी गाड़ियां चलाई जाती थे तो उन लोगों को चलाने वाले कई वार चालक जो है वो सोजाया करते थे और फिर भी उस लीक पे वो लोग चलते रहते थे और जहां आपको जाने वहाँ पहुचा दिया करते थे इसलिए हमें कई बार एक प्रचलित बाक्य है कि लोग लकीर के फकीर लकीर को इस तरीके से चलने लग जाते हैं कि नई जगे पे या नया कोई चिला सुरू करने की कोशित नहीं करते हैं क्योंकि महराज दिलीप ने ये किया है उन्होंने ये कहा कि जैस प्रकार से लकीर पे ही इस प्रकार से उन्होंने जो जो नियम बनाए थे लोग उन्हें नियमों के अंदर ही रहा करते थे एक सुन्दर नियंतुम नेंग रुकता है यहाँ जैसे पूरे रथ के पहिये को उसके उपर चड़ी हुई लोगे की निमी बांध के रखती है उसको फैलने नहीं देती है ऐसे ही प्रजा उनके साथ बंधी रहती थी उनकी नियमों से बंधी रहती थी प्रजाना मेव भूत्य अर्थम सत अभ्योबली मंग रहीत सैस्टर गुण उस्रुष्टम आदत्ते ही रसम रभी जैसे सूर्य जमीन में से जल को वास्पी करण करके खीसता है फिर हजार गुणा करके उसको बरसाता है उसी प्रकार से ये महराज भी लोगों के बास से करव अगेरे लिया करते थे राज चलाना है तो प्रजा से टेक्स तो लेना पड़ेगा लिया करते थे बलिम अग्रहीतर पर इसलिए नहीं कि अपना घर बरना है इसलिए भी नहीं कि उनका अपना कोई स्वारत है प्रजा के कल्यान के लिए सहस्त गुणाओं करके वह वापस प्रजा को मिले इस प्रकार से ये व्योहार किया जाता था कि उनके पास बड़ी सेना थी लेकिन वो तो खाली सो उसकी जिरुवत ही नहीं पड़ती थी क्योंकि उनके लिए अर्थ साधन के दो ही कारणा थे एक शास्त्रों में अकुंटित बुद्धी शास्त्रों में सनलगन बुद्धी और धन उस पे चड़ी होई उनकी प्रत्यचा ये दो चीज़ें उनके पास ऐसी थी कि कभी भी वो कोई निरने लेते थे वो गलत नहीं होता था ये उनकी बुद्धी का काम था और धन उस पे जब बान चड़ा दें तो फिर किसी सेना की मदद की जरूरत नहीं है वो अकेले ही सब भारी थे कारे को गाहिए नहीं कारे को करिये जब उसके फलकी प्राप्ति होगी तो लोग अपने आप समझ जाएंगे कितना महान कारे है तो महराज दिलीप भी जब कारे शुरू करते थे तो लोगों को मालूम भी नहीं पड़ता था उनकी मंत्रणा भी नहीं होती थी और जब कारे में सफलता मिल जा तो उनके फल से ही जाना जाता था कि उन्होंने क्या कारे शुरू किया है और कुछ उत्तम शुरू क देख करके इस सर्ग को इस सर्ग की कथानक आप से कह करके इसको पूरा करेंगे ज्ञाने मौनम छमा सकतो त्यागे शलाग्या विपर्येहा गुणा गुणानु बंदित्वाद तस्य सप्रसवो इवर ज्ञान होने पर भी मौन शक्ति होने पर भी क्षमा त्यागशील होने पर भी आत्म प्रसंसा से दूर इस प्रकार से एक गुण का विरोधी जो गुण था वो सारी गुण उनमें एक साथ जन्म लेकर के रहते हों इस प्रकार से महान गुणधारी महराज दिली थे देखेए राजा की जवाबदारी कितनी होती है परजा के अंदर विने का आधान करने से उनका रच्षन करने से और उनका भरन कोशन करने से परजा काबु में रहनी चाहिए उद्दत नहीं हो जानी चाहिए कहीं गोरक्षा के नाम पे तो कहीं आरक्षण के नाम पे तो कहीं किसी नहीं सब को नियम बद्ध तो रहना होगा अगर नहीं रहते हैं तो दंड के अधिकारी हैं राजा को चाहिए कि उनको दंड दे उनको विनम्रता भी राजा सिखाता है उनकी रक्षा भी राजा करता है और उनका भरण पूर्शन भी राजा करता है यानि संस्कार भी राजा ने दिये रक्षा भी राजा ने की और खिलाया पिलाया भी राजा ने इस प्रकार से महाराज दिलीप ही समस्त प्रजा के राजा थे उनके जो अपने पिता थे वो तो जन्म देने जन्म दिया इसलिए वो पिता का पत था उनका बाकी तो वास्तों में समस्त प्रजा के पिता महराज दिरीब थे बेश्यों पिसमता सिष्टा तस्यार तस्ये यथव शदम त्याज्यों दुष्टा प्रियों प्यासी अंगुली वो रगप्षता बैए उंगली में शर्पने काट लिया हो तो विस फैलने की राह न देखें उस उंगली को जैसे काट देने से जीवन बच जाता है जैसे कडवी होने पे भी दवा जो है वो खानी पड़ती है क्योंकि रोगी व्यक्ती है कडवी दवा खाके वो अगर ठीक हो सकता है तो हुआ जाता है ऐसे जो द्वेसी लोग थे वो भी राजा का द्वेस नहीं करते थे वो भी राजा दिलीब के साथ सम्मत हुआ करते थे ऐसे महराज दिलीब की पत्नी सुदक्षिना थी तस्य दाख्षिन्य रूडे ने नाम नाम मगदवन सजा पत्नी सुदक्षिने इत्यासी अध्वरस्यव दक्षिना जैसे यग्गे की दक्षिना हो जिसके नाम में ही दक्षिन सब्द दक्षिने है ऐसी सुदक्षिना नाम की मगद देश की राजकुमारी महराज दिलिप की पत्नी थी काड़िदर्स कहते हैं कि रनिवास में बहुत सारी रानियां होने के बाद भी महराज दिली खुद को दो ही पत्मियों के कारण पत्मिवान मानते थे एक लक्षमी यानि राज लक्षमी जो समुद्र तक पहली होई थी और दूसरी ये सुदक्षिना सुरी वन्षियों का बरणन महराज दिलीप और सुदक्षिना का परिचे देने के बाद अब प्रतमनकी की कथा पे आते हैं महराज दिलीप के यहाँ सब कुछ ये होते हुए भी संतान नहीं है और इसलिए वो जब काफी लेट हो गए संतान नहीं हो रही है क्योंकि आजकल तो बहुत सारे इस प्रकार की केंदर बन गए हैं सेंटर बन गए हैं पहले तो कोई भी समस्या हो एक ही सेंटर हुआ करता था और वो थे गुरू सुरी वन्षियों में गुरू थे वसिष्ठ तो महराज दिली भी जो हैं अपनी समस्या को लेके अथा भ्यर्चे विधातारं प्रैतो पुत्रकाम्या तौदंपती वसिष्ठ अस्ये गुरूर जग्मू तुरा अस्रमं गुरू वसिष्ठ के आस्रम में जाकर के वो पहुंचते हैं सिनिक्द गंबीर निर्गोष मेकम स्यंदनम्मास्तितो प्राव रुष्ण नेवे पयोवाः विध्युद अईरावता अभिवाः भाईक सुंदर रत पे बैठके जो जिसका गोश जिसका आवाज आज भी देखिए विविध प्रकार के जो वाहन है वो अपनी आवाज से तो इस प्रकार से राजा के रत की जो निर्गोष मेकम स्यंदनमास्तिता जो जोड़दार अवाज करता है विसिष्ट अवाज करता है सिनिक्द गंबीर सिनिक्द भी और गंबीर भी है इस प्रकार के रत पे बैठकर के महराज दिली और सुदक्षिना वहाँ पहुंचते ह जाकर के गुरु वसिच के आस्रम में रास्ते का पूरा बनन किया है उनके रच के चलने से उसके आवाज को सुनकर के जैसे मेख गर्जना कर रहे हूं ऐसा लगने लग जाता है इसलिए मोर भी बोलने लग जाते हैं इस प्रकार से बहुत सारा महाकवी कालिदास्तो प्रकृत भी जीवंत रहती है और अनकूल पवन की बात करते हुए पशुपक्षियों की बात करते हुए महाराज दिलिप जो है मालुम भी नहीं पड़ा कि कब वो गुरु वसिच्ट के आस्रम में पहुँच गए है कालिदास्तो बनन करते हैं तदद भूमिपती पत्नेई दर्सया महाराज अपने प्रियतमा के साथ निकले हैं तो जो दर्सनी चीजे हैं वो तो स्वाभाविक है कि दिखाते हुए जाएंगे तो सब दिखाते हुए जा रहे हैं अपी लंगित अध्वानम बुबुधे नाव बुधो बमां तो ये मार्ग ये जो यात्रा तो कोई भी हो वो कब व्यतीत हो गया पता भी नहीं चला सा दुस्प्राप यशा प्रापदात स्रमम शांत वाहना सायम सैयम इनस्त श्य महरशेर महिशी सक्खा अपनी महराणी के साथ संध्याकाल पे वो महरशी वस्षिष्ट के आस्रम में जाकर के पहुँच जाते हैं महा कभी कालिदास वरणनों में तो बड़े ही चितरात्म वरणन करते हैं आस्रम का बहुत संधर वरणन किया है महराज दिलीप ने वहां पहुँच करके पहले सुदक्षिना को नीचे उता रहा है फिर स्वयम्रत से नीचे उतरे हैं देखे ये बड़ी ही ज्ञान की चीज कई बार ऐसा हो ता है कि ट्रेन में चड़ने जाए वैकति चढ़ जाता फिर पतनी को चड़ाता तब ट्रेन चल्दी पतनी नीचे रहे हैं seperti तो तब अपर अचल ने के समय Horizons समय को आज ऐसा यहां शिक्षा भी मिलती रहती है इस प्रकार से आस्रम में पहुँच करके और वहां आस्रम में महरसी वसिष्ट को बैठे हुए देखते हैं अरुंधती के साथ में कालिदास ने बड़ा सुंदर बढ़न किया है विधे सायन तनस्यान ते सायन कालिन संध्या विधी सब्सक्राथों बैठे हुए है स्वाहिव हविर्भुजम जैसे स्वयम अगनिदेव स्वाहा के साथ बैठे हो इस प्रकार से महराज उनके दर्सन करते हैं उनके पैर छूते हैं और उनके पैर छूने के बार महराज वसिष्ट पूरे विधिविधान कुलवक उनका आतित् प्रकार का अमंगल तो होई नहीं सकता है, सब कुछ को सल है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, जैसे आपने मार्दर्शन दिया, उसी प्रकार से सब कुछ उत्तम रूप से चल ला है, प्रजा, राज, राजकाज, सब चीज़ें अच्छी चल रही हैं, लेकिन किंतु बध्वाम तवैतस्याम, अदृष्ट सदृषम प्रजम, लेकिन आपकी जो ये बधु है, इसके यहाँ, अदृष्ट सदृषम प्रजम, संतान चाहिए और सदृष चाहिए, उत्तम संतान चाहिए, उसके दर्सन ना होने के कारण, ना मामति सद्वीपा, रत्न सूरभी मेदनी, ये प्रत्वी जो है, वो मुझे व्यर्थ प्रतीत होती है, ये मुझे निसकारण प्रतीत होती है, लोकांतर सुखम पुन्यम, तपोदान समुद्भवम, संतती सुद्ध वंस्याहि परत्रेह चसर्मने, आप कितने भी उत्तम कारी करेंगे, उससे आपका परलोग सुधर सकता ह लेकिन अगर उत्तम संतान है, तो आपका ये लोक भी सुधारेगी और आपका परलोग भी सुधारेगी, इस प्रकाल से उत्तम संतती बहुत जरूरी है, ऐसा यहाँ पे महराज दिलीप के मुख से कालिदास कहते हैं महरसी वसिष्षे महराज दिलीप कहते हैं तयाहीनम विधातर्मो कथम पस्यन नदूये से सिक्तम स्वयम इवस्थ नेहाद बंध्यम आस्रम रुक्षकम आप मेरी हर तरे से ख्यार लगते हैं, मेरा हर तरे से आप ख्यार लगते हैं तो आपको मेरी चिन्ता क्यों नहीं हो रही है इस प्रकार से निसंतान देख करके अरे आस्रम का कोई व्रुक्ष जिसको आपने स्वयम सिंचित करके बढ़ा किया हो, अगर वो फल ना दे तो पीड़ा नहीं होती है क्या महाराज दिलिप की बाते सुन करके तुरंत ही गुरु वसिष्ट ध्यान करके और इस चीज को देखते हैं और महाराज दिलिप से कहते हैं इति विज्ञापितो राजा ध्यानस्तिमित लोचनाहा ख्षनमात्र रिसिस्तस्तो सुप्तमीन इवहरदा जैसे समुदर में कोई मचली सोजाए ना इस प्रकार से थोड़ी देर के लिए उन्होंने अपनी आखे बंद की और फिर उन्होंने महाराज दिलिप को सारी बात बता दी पूरा शक्र मुपास थाये तबोर्वीम प्रतियासेदा आसीत कल्प तरुच्चाया मास्रिता सुर्भी पती भई एक बार की बात है कि आप इंदर से मिलकर के बापस आ रहे थे और चूंकि आपकी पत्नी ये सुदक्षिना जो है ये उस समय रजश्वला थी और आपको ऐसा था कि समय ना वीत जाए और मैं समय वहां पहुंच जाओं जिससे कि उत्तम संतान की प्राप्ति हो और ऐसे में मार्ग में कल्प बुच्च की छाया में बैठी हुई कामधेनू को तुमने देखा नहीं और इस बज़े से कामधेनू को जब तुमने प्रणाम न जो कारण बता सकता है वो पाय भी बता सकता है तो मत प्रसूती मनाराध्य प्रजेदी द्वाम ससापसा जब तक उसकी पुत्री को आप नहीं सेवा करेंगे तब तक आपको संतान की प्राप्ति नहीं होगी इस प्रकार से ये पहले सर्ग की कथा पूरी होती है माराज दिल उस गाय की सेवा का निर्ने लेते हैं, बड़ा विस्तार से चल रहा है, लेकिन प्रथम सर्ग था, इसलिए इतना विस्तार है, आगे इस तरीके के विस्तार नहीं होगा, और थोड़ा संक्षेप में ही, मैं कोसिस करूँगा, कि एक राजा की जीवन परचे के लिए एक वीड दिवत्ता के लिए बहुत उत्तम है, धन्यवाद, मैं हूँ डॉक्टर रहिनिवास, चैनल का नाम है संस्कृत साहिति वन संस्कृति, सब्सक्राइब कीजिए और मितनों तक पहुंचाईए,